शादी में अगर बात करें गिफ्ट्स की तो कई लोग क्रॉकरी गिफ्ट करते हैं, कोई बेडशीट गिफ्ट करता है, कोई ज्वेलरी गिफ्ट करता है, तो कोई कैश दे देता है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसी जगह के बारे में बताएंगे जहां पर शादी करने वाले नवविवाहित जोड़े को दिए जाते हैं कॉन्डम्स। जी हाँ, और कोई भी इस बात से ऑफेंड नहीं होता है क्योंकि कॉन्डम्स देने के पीछे एक कारण है। ये मुहिम ओडिशा की सरकार ने शुरू की है, जिन्होंने ये डिसाइड किया है कि सितंबर से ओडिशा में जितनी भी शादी होगी उन शादियों में नवविवाहित कपल को ये एक marriage किट दिया जाएगा जिसमें कॉन्डम्स होंगे, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स होगी, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स भी होगी। एक्चुअली ये एक मुहिम के तहत किया जा रहा है। वहां की सरकार ने नई पहल स्कीम की शुरुआत की है जिसके तहत पॉपुलेशन कंट्रोल की जागरूकता बढ़ाई जाएगी और उस जागरूकता के लिए ही एक कदम उठाया जा रहा है कि जो भी नवविवाहित कपल होंगे उन्हें कॉन्डम्स के साथ कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स भी दी जाएगी। इसके अलावा जो ब्राइड है उसे एक और स्पेशल किट भी दिया जाएगा जिसमें होम प्रेगनेंसी टेस्टिंग किट होगा। इसके अलावा हैंकरचीफ, टॉवेल, कंगा, बिंदी, नेल कटर और शीशा, ये सारी चीजें रखी होंगी। जितने भी नवविवाहित कपल होंगे उनके वहां पर इस स्कीम से जुड़े मेंबर्स पहुंचेंगे और वो नवविवाहित कपल को पॉपुलेशन के बारे में जागरूक करते हुए ये गिफ्ट्स देंगे। अब तक हमने इस तरह के इंसिडेंट एक प्रैंक के रूप में सुने थे कि कैसे दोस्त लोग जो है अपने दोस्तों के साथ प्रैंक करने के लिए कॉन्डम्स गिफ्ट करते हैं या इस तरह की चीजें करते हैं, लेकिन अब पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए इस तरह के गिफ्ट्स दिए जाएंगे।